नमस्कार, न्यूस क्लिक के डेली रॉंड आप में आपका स्वागत है, आए नजर डालते हैं आज की कुछ हेडलाइन्स पर देश में 70,589 नए मामले, 28 दिन बाद पहली बाद प्रतिदिन मौत का आखड़ा 1000 से नीचे तेजी से पिगल रहे हैं सतोपंत और रिशी गंगा ग्लेशियर, अफगानिस्तान, 14 नागरिक और दोस रच्छाबल सैनिको की मौत मेरी बेटी किसी से डर्ती नहीं, जेन्यू छात्रा नताशा नारवाल के पिता स्वास्त मंत्राले द्वारा आज 29 सिटमबर, सुबह 8 बजे जारी आखड़ों के अनुसार, पिछले 24 गंटों में कोरोना के 70,589 नए मामले दर्च किये गए हैं इसके अलावा कोरोना से एक दिन में 706 मरीजों की मौत हुई है प्रती दिन कोरोना से होने वाली मौतों का आकड़ा 28 दिनों के बाद आज पहली बार 1000 से नीचे पहुचा है साथ ही इसी बीच कोरोना से पिडित 84,887 मरीजों को ठीक भीग किया जा चुका है इसी के साथ रोजाना बढ़ रहे सक्री मामलों में 15,064 मामले कम हो गए है देश भर में अब कोरोना के मामलों की कुल संक्या 61,45,295 हो गई है जिन में से अब तक 96,388 मरीजों की मौत हो चुकी है स्वास्त मंताले की ताजा जानकरी के अनुसार रिकवरी रेट में 0.43 फिस्दी की बढ़ोतरी के साथ रिकवरी रेट 83.1 फिस्दी हो गया है यानि कुल संक्रमित मरीजों में से अब तक 51,1397 मरीजों को ठीक किया जा चुका है इसी के साथ देश में अब सक्री मामलों की संक्या 9,47,576 हो चुकी है बारती आयोरिग्यान अनुसंदान परिशद यानि की ICMR द्वारा जारी आगडों के अनुसार अब तक 7,31,10,41 सेंपल की जाच की गई है जिनमें से 11,42,811 सेंपल की जाच बीते 24 घंटों में हुई है इस मामले पर आए सुनते हैं प्रबीर को पहले चर्चा करते हैं दुनिया के बारे में क्योंकि अगर हमें हिंदुस्तान की तज़्वीर देनी है उसके पहले दुनिया की एक जलक देख लेके दुनिया में अभी इस वक्त 33 मिलियन तक 3.3 क्रोड से ज्यादा लोग टोटल केसे जिसे कहते हैं टोटल आकरांथ हुए है कोविड-19 से जिसमें हर देर इस वक्त करीब धाई लाख लोग इससे आकरांथ हो रहे हैं नए केसे धाई लाख अर देर सबसर बड़ा हिस्सा नए केसे में हिंदुस्तान है आपको हम चर्चा करते आये हैं कि यह चीज करीब पीछले देड़ महिने से जारी है कि हम पहला स्थान पे हैं न्यू केसे की और इस वक्त 80-90 के बीच में हम भटक रहे हैं कभी 80 के पास कभी 90 के पास पर लगता है कि 80-90 के बीच में हमारा फिगर काफी इस वक्त स्टेडी है अमरीका के दर देखे तो वह हमारे पीशे हैं नए केसिस में जो टोटल केसे से उस पर हम से थोड़ा आगे हैं पर जिस रप्तार से हम चल रहे हैं लगत रहा है कि अक्टोबर महिने में हम उसको क्रॉस कर जाएंगे पर देखने लाइग जो चीज है कि भारत वर्ष, अमरीका, ब्रिजिल ये तीन मुल्क सबसे आगे है इसके बार जितने मुल्क है, काफी पीछे है, नए केसिस की संख्या में हम और अमरीका सबसे आगे है ब्रिजिल के संख्या भी इस वक्त 14,000 के लगभग है पर दिन और फ्रांस, आर्गेंटीना, रशिया, कोलंबिया ये सब कुछ मुल्क है, जो हमारे पीछे चल रहे है और काफी पीछे है, क्योंकि उनकी फिगर 10,000 क्रॉस नहीं कर रही है, दैनन दिन उनकी फिगर इसे काफी कम है अगर हम देखेंगे कि हिंदुस्तान के बारे में, तो हम बहुत पहले से बात करते आये हैं कि हिंदुस्तान की जो छबी है, अच्छी इसलिए नहीं है, कि हमारा बढ़ोत्री की रफ्तार काफी constant है अगर हम district wise map देखें, तो देखेंगे कि वहां पर जो districts पहले आगे थे, पहले जहां पर काफी पहले थी, वहां पर अभी भी नए cases ज्यादा नज़र आ रहे हैं पर जो दिक्कत की बात है कि करीब करीब हर प्रांत में, हर जिले में कुछ न कुछ cases हैं, बहुत कम है कि नए cases दिखाई नहीं पड़ रहे हैं, हमारा district wise map है, उसको जाकि देख लिजेगा, total cases और new cases लगभग उन्हीं districts में हैं, जहां पर हम total cases देख रहे थे और वहां पर जो cases हैं, वो अभी तक हमारे काबू में नहीं आएगी, इसका मतलब नए cases तो जिन इलाकों में पहले cases थे, वहां पर नए cases काफी दिखरब दिखने में आ रहा है, पर जिन जिलाओं में दो महीना, तीन महीने पहले cases बहुत कम थे, वहां भी इसका पहलाओ करीब करीब हर प्रांतों में, हर डिस्ट्रिक्ट में कुछ ना कुछ cases अभी निकल के आ रहे हैं, ये लक्षल यही दिखाता है कि हमारी बहुत्री इस वक्त जारी रहेगी और उसमें कोई खास परिवर्तन नहीं आएगा, जैसे दूसरे मुलकों में हुआ है कि पहले बहु काफी रही, इसके बाद एक फ्लैटनिंग अब दे कर्व जिसे कहते हैं रही, इसके बाद कर्व नीचे की तोद आना शुरू हुआ, हमारे यहां यह नहीं हो रहा है, पर आज हम दूसरे चीजों की चर्चा करना चाहते हैं कि जो चीज हम पहले भी बात कर चुके हैं, कि ज इतने हमारी infections नजर आते हैं और हकीकत में कितने infections really रहें, इसमें economist की एक calculation आई है, मैं उसको आपके सामने रखना चाहूंगा, कि जो कहता है कि सरकारे क्यों COVID-19 को गलत समझ रहे हैं, क्यों उसके काबू नहीं आ पा रहे हैं, कुछ मुल्क कर पा रहे हैं, कुछ मुल्क नही कर पा रहे हैं, तो उसके distillation में मैं नहीं जाना चाहता हूं, मैं सर्व आपके साथ एक chart उनकी share करना चाहता हूं, जो आपके सामने है, कि seroprevalence study जो है, उससे क्या निकलता है, seroprevalence study है क्या, seroprevalence study है कि हमारे शरीर में antibodies कितने दिखने को मिल रहा है, वो यह बताता है, कि हमारे अंदर virus आया था, और हमारा शरीर के अंदर जो immune system है, उससे मुकाबला किया, मुकाबला करने के बाद तीन चीज हो सकती, एक तो है कि आपके कोई लक्षन ना हो, मतलब मुकाबला ऐसा जबरदस्त हुआ, कि जो ही germs, microbes या virus आए, उस पे हम काबू पा लिए, तो कोई लक्षन बीमारी की हमारे अंदर नजन नहीं है, ये तो पहला पदक्षेप है, और हो सकता है कि काफी पैमाने में लोगों में यही हुआ, दूसरा है कि लक्षन आए, बीमारी की, जो COVID-19 की symptoms हो हमारे शरीर में वो दिखाई पड़ा, पर बहुत कम मात्रा में दिखाई पड और कम अगर थोड़ा बहुत है भी, लोग उसमें घर पे रहेंगे और कुछ कहेंगे नहीं और ठीक भी हो जाएगे. तीसरी जो संभावना है कि लक्षन काफी धजर आये, टेस्ट हुआ, पताचला COVID-19 है. ये भी है कि COVID-19 की टेस्ट क्योंकि पहले ज्यादा मौजूद लि ये है कि इनिशिल फेज में, जब हमारे हाँ मार्च से लेकर माल लीजे मैं जुन तक, ज्यादा टेस्टिंग भी नहीं थी. और इसके वजह से जो लोग सेरो प्रेविलेंस से अब जाहिर हो रहा है, उनके अंदर जो बाइवाइरस थी, और ये तो कम लक्षन थे, ये तो उन्होंने लक्षन को बताया नहीं था, ये तो टेस्ट नहीं कर पाए, वो ठीक भी हो गए, और सिर्फ उसमें से चन्द लोग ही अब उनके हमारे केसे के रूप में सामने आये, उनकी टेस्ट हुई और वो पॉजिटिव है, लिक लिक लिए. तो ये जो हर मुल्क में ही भी नहीं. तो ये calculation economist की है कि करीब-करीब seroprevalence, दुनिया में और भी जगों पर seroprevalence studies हुई है, जिससे antibody से पता चलता है कि जर्म से या वाइरस आये और उसके बाद उससे मुकाबला शरीब ने किया, बिमारी की लक्षन देखे न देखे. तो उससे जो पता चल रहा है कि लगता है दुनिया में कि 20 से कुछ जहों पे 100 गुना ज्यादा लोग बिमार थे या तो उनके अंदर antibodies थी, इसका मतलब जर्म वाइरस आया था और वाइरस से शायद कोई बिमारी की लक्षन उनके शरीर में नहीं आया. ये दोनों को अगर मिलाएं, तो seroprevalence study से जो नि infected थे, माननेजी ये समझ लेजी, infected का मतलब बिमार की लक्षन उनके नहीं था, पर infection आया था शरीर में, वो शायद 30 million अगर confirm cases है, तो शायद 600 million actually infected थे. ये figures ये नहीं दर्शाता है कि इतने लोग बिमार थे, ये सिर्फ बताता है इतने लोगों के अंदर antibodies हैं, और बिमार शा testing कम रही, बाद में ज्यादा हो रही है, तो उससे शायद 5 गुना लोगों के अंदर लक्षन बिमारी की थी, पर test नहीं हुआ था, इसलिए confirm नहीं है. ये figures की कोई guarantee नहीं है, क्योंकि जो बीद गया समय, उसके बारे हम कुछ कह नहीं सकते, पर इससे एक चीश निकलता है, क कि हमारी जो death rate की देखते हैं कि अब बहतर हो रहा है पहले से, पहले तीन महीना जितने लोग मरे थे, cases to fatality ratio जिसे कहते, case to fatality ratio, कितने लोग भी बार पड़े, जो हम जानते हैं, जिनकी test positive निकला, उन में से कितने लोगों की मौत हुई, वो figures काफी high था, इस वाक घट रहा है, तो ये घटने का एक वज़ा ये भी है, कि अब test ज्यादा हो रहा है, हम confirm test की संख्या बढ़ गई ह इसलिए case to fatality ratio थोड़ी सी बहतर हो रही है, ग्लोबल वार्मिंग का व्यापक असर हिमाले में अब दिखने लगा है, वैग्यानिकों के शोद के अनुसार, न केवल ग्लेशियर के पानी से बनी 57 जील का दारा कम हो गया है, वहीं रिशी गंगा कैंचमेट के एरिया के ग्ले में तकरीवं 10 प्रतिशत की गिरावट दर्च की गई है, 1980 में नंदा देवी बायो स्फियर रिजर्व के रिशी गंगा कैंचमेट का कुल 243 वर किलोमेटर एरिया बर्व से ढका था, लेकिन 2020 में यह एरिया 27 वर किलोमेटर ही रह गया है, वहीं अब इसमें 10 प्रतिशत की और गिरावट दर्च की गई है, उत्राखंड अंतरिच उपियोग केंद्र ने सेटलाइट डेटा के आधार पर यह निसकर्ष निकाला कि 37 सालों में हिमाचादित छेतरपल में 26 वर किलोमेटर की कमी आई है, शोज में ये भी सामने आया है कि इस छेतर में पहले 27 स्नो शोद शात डाक्टर मनीस महता और स्रीकृष नोटियाल भी शामिल थे, 29 सितंबर की सुबह को अफगानिस्तान की कजरान जीले में बं भटने से 14 लोग की जान चली गई, मरने वालों में से 7 महिलाए, 5 बच्चे और 2 आदमी शामिल थे, फरियाब सुरक्षा अधिकारियों के मताबिक, तालिबान के इस हमले में सुरक्षा बलके 2 सैनिक और आर्मी का 1 सैनिक भी मारा गया है, अफगानिस्तान में इस्तिता लाने के लिए, कतर के दोहा में चल रही अंतर अफगान शान्ती वारता के बावजूद, जिसे महतुवड माना जाता है, हिंसा कायम है, अस अफगान शान्ती वारता की शुरुवात के बाद से कम से कम 130 लोग मारे गए हैं, और 100 लोग से अधिक घायल हुए हैं, पिछले हफ़ते बागलान, ताखर, हेलमन, कपीसा, बल्ख मैदान वर्दक और कुंदज, प्रांतों में अलग-अलग जड़पों में अफगान सेना क 57 जवान मारे गए थे, 28 सितंबर को अफगान हाई कॉंसिल फॉर नेशनल री कंसिलेशन अब्दुल्ला अब्दुल्ला अपनी तीन दिवसी यात्रा के लिए पाकिस्तान पहुचे, उनके साथ परिशत के प्रमुक सदर्शिबी थे, एक अन घटना में मंगलवार को विद् दो ही तालिबान ने शिरिन टैगप जीले में एक सुरचा जाधल पर हमला किया, अस्थानी लोगों ने कहा कि पहला हमला पिपल्स विद्रोव बलो की चौकी माईमना के दामुकुल छेतर में किया गया, जहां दो सुरचा बलो ने अपनी जान गवादी, दिल्ली दंगों क दिल्ली पुलिस ने चात्रों, सामाजी कारकरताओ, शिचकों को गिरफतार किया है, मगर किसी भी मामले में अभी तक कोई ठोस कारवारी नहीं हुई है, इसी सिलसिले में जेनियो की चात्रा नताशा नार्वाल भी करीब 3 महने से जेल में बंद है, नियूस क्लिक ने उनके कुछ ठीक हो जाएगा, आए सुनते हैं उनके पिता को, मैं मैं उनको गरिफतार किया गया, उनकी गरिफतारी से एक दिन पहले में उनसे मिला था, और उनको ये मैसेज आ चुका था पुलिस की करब से, कि वो उनका इंटरोगेशन करो, हम भी जोइन करेंगे, वो करने लग के लिए Special Cell की पुलिस आ गई गी और उसी इंटरोगेशन के दौरान एक पुलिस पार्टी और आ गई वहीं पे on the spot उन्होंने आकर बताया कि हम जापराबाद कुई स्टेशन से हैं और हम आपको गरिफतार करने हैं ठीक है गरिफतार केजिए उसी स्पोट से और फिर उनको कोट में पेश किया गया और नेक्स दे और नेक्स दे कोट ने उनको जमानत दे दी और काया कोट केस बनता नहीं है खास तो शेचिट बे अलाजड़ डे तो दूसरा पुलिस से दूसरे पुलिस से वहां पहुंच गई और उनकाया कि जनाब हम आरे भी एक एख भार हैं और हमको इस गरिफतार करने वो गिर्फतार करके ले गई अपना इंटेरोगेशन रखा तीन चार दिन और उस केस में भी उनकी जमानत हो गई और जमानत के दोरान हाई कोट ने ट्राइल कोट ने और हाई कोट ने ये कॉमेंट जरूर की हैं कि कोई दिखाई कोई विट्मेस नहीं बन रहा है कोई एविडिन्स नहीं है कि इनोंने ये सब काम दे हैं तो हमें खुशी हुई कि चलो ये तो साबित होगा कि पुलिस को गल्द फह्म यह होगई होगी या कोई जानभूज के भी हो सकता है कि इसका कोई कसूर नहीं है और ये अल्टिमेटली बड़ी हो जाए रहा है केसिस बहुत बनाए हुए है राइटिंग का केस है वाइलिंस का केस है आर्म सेक्ट का केस है अटेंप्टू मर्डर का केस है मर्डर का केस है पुलिस के सामने काम करने में आप्स्टक्शन का केस है और सारे इलिगल सेंबली का केस है तो अब तो हमें क्या कह सकता हूँ है उ उसका नाम है UAPA, अब UAPA में जो करिमिनल पार्ट है वो ही है जो पहले वाली FIRS में है, बिल्कुल एक्टली वही दारा हैं, तो हम समझते हैं के पहले भी कोर्ट में देखा है के लड़की तो बेपसूर लगती है, इसमें भी हो सकता है, कोर्ट ये कहे के हाँ भई इसको गल अब पुलिस को गलत है, मिमें भी चार्ज लगा देते हैं, मिस्ट रिपोर्टिंग कोई कर दे, चुगली करे, उस पर भी पुलिस गरिफतार कर लेती है, लेकिन इसमें मुझे लगता है कि कोर्डिनेशन था, पुलिस के चेन आफ इमेंट में कुछ ऐसा कोर्डिनेशन था कि इसको पकड़ नहीं है, एक के बाद, दूसरे के बाद, तीसरा, तो हम समझते हैं कि मेरे खाल से इसके चार्ज भी जिस परकार से पहले वाली दो F.I.R. में वो चार्ज नहीं से दो पा रहे हैं, वो सकता है, इसमें भी उससे दना हो, क्योंकि एक्षन तो एक ही है, तीन F.I.R. आप एक ही एक्षन में लगा दो तो उसके एविडेंस तो पराबर हो ही रहेंगे, तो मुझे पूरा यगीन है, कि इन से बढ़ी हो जाए, नताशा का करेक्टर ऐसा नहीं है, नताशा बहुत स्यांती परी है, बहुत डिटर्मिंड भी है, और वो बहुत डिसिप्ल में भी, अडोस परोस में भी, सब में भी उसको एक बहुत अच्छी लड़की मानते हैं, बड़ी शरीफ लड़की मानते हैं, और बड़ी प्लीजिंग परसनल्टी है उसकी, यह हमारे गर आती है तो गली के पिल्ले भी खेलने आती है, उससे कि नताशा आशा आगी, चलो हो गया, हाँ, वो अपने विचार दुड़ा फरंबगती है, वो आप, और आप मुझे यह भी बता रहे थी कि किस तरह से वो जेल में भी अभी लोगों को योगा भी सिखाने की कोशिश कर रही हैं, और किस तरह से रह रही हैं वो वाँ पर, आप पुछिए कि वो इंटिमि से बाहराने के दिल भी आजाएंगे, तो भी ऐसा क्या बात है, किसी भी कारण से हम जेल में हैं, तो जेल में अच्छी तरह जिएंगे, उनों वहाँ, सब से मेल जोल किया है, बच्चे, बच्चों की कंपनी मिल गई है उसको, चोटे-चोटे बच्चे भी हैं वह सब उसको से बात हुई थी, I think she has applied, कि हम जेल में लिए ट्रेशी का कारेकम शुरू करते हैं, तो वो जिंदा रहना, जो जिंदा दिली है नो जेल में भी रह सकती है, कोई बात नहीं है, और वो रहे की जिंदा दिली, सर वो कभी हमें ऐसा नहीं शो करती कि में तो तंग होई हैं, ठी खुष कोई नहीं है, जेल में रहके मैं भी खुष नहीं हूँ, वो भी खुष नहीं है, लेकिन वो डर के अपने किसमत के उस पर नहीं रहती है, हम रहेंगे, साइद, we were born, we were destined to see these days, को यसी बात नहीं है, यह दिन भी गुजर जाएंगे, कितने दिन गुजरे हैं पहले, असा को चटी चूट है हमका, बिलकुल, और जिस तरह से हमने देखा कि काफी और छात्र भी हैं, जिन्हें काफी समय से गेल में रखा गया, और उसके बाद अब उने छोड़ा जा रहा है, और कुछ सुबूत रहीं मिल रहे हैं, जिससे आपने बताया कि किस तरह से लोगों समझाएंगी कि इस इंवेस्टिगेशन को किस रूप से देखा जाए और नताशा की केस को लेकर के और छात्रों को जो की एक्टिव रहे हैं, जो अपनी आवाज उठाते रहे हैं, उनको आप किस तरह का एक मेसिज देंगे या अंडिस्टैंडिंग आप दिखाना अंडिस्टैंडिंग होनी चाहिए इन तर चीजों के बारे में? इसे लगाने भी नहीं चाहिए, मतलब यह कोई तरीका भी नहीं है लगाने का, और यह कोर्ट ऑफ जस्टिस में यह स्टैंड नहीं कर पाएंगे, और पुलिस को थोड़ा सा खुद अपने अपने द्वार पर भी जस्टिस की तरफ देखना से, यह फुद अपने पास भी अपने लिए नहीं तरफ देखने लिए उनको तो पता है, वो भी कानौन जानते हैं, वो थोड़ा सा बात खेंगे, और बहुत मामूली से, छोटे से बात के उपर बड़े बड़े धाराएं लगा दी जाएंगे, और बड़े-फिर बना दी जाएंगे, यह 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 ज़ यह तो मुझे लगता है कि पुलिस के इस इचिटीट में सुधार आ जाएगा, लोग कहेंगे, सम्झाएंगे, कोट में जाएंगे, हम भी कहेंगे, तो हो सकता है कि situation बदले और justice, wave of justice comes up sometime, there are always hopes. अब नताशा जो है, उसका घर पर जो पहला, the first love she had was her education, and inner trust of education, you know she has reached to the highest pinnacle of education, PhD in JNU, it's really a dream thing. मैं भी खुश होता है इसको देखके, मेटिबेटी भी खुश है, और मुझी यकीन है कि उसके तो education का उसका pursuit है, वो reverse नहीं होगा, आज के दिन reverse हो जाएंगे, आज के situation reverse हो जाएंगे, charges reverse हो जाएंगे, लेकिन उसकी जो personal, जो उसका एक suit है, जो उसकी achievement है, उसके साथ रहेंगे, and this is all as a father I wish her all the best. और किस तरह के aspirations है आगे Natasha की, क्योंकि वो PhD कर रही थी, तो आगे वो academics में जाना चाहती है, क्या करना चाहती है, और… यह खास बात है, उन्होंने, education attain करते वहतना goals नहीं बनाई, उन्होंने सरफ education को attain किया है, और उसमें आगे बढ़ते जाना है, और सियाज बने very good student, all through, और वो जो पढ़ती है ना, वो किताब के beyond पढ़ती है, किताब पढ़ते पढ़ते भी दुनिया में चली जाती है, इसलिए वो पढ़ना बहुत मेनिंफूली पढ़ती है, विचार भी developed होते हैं, social concerns भी developed होते हैं, उसमें फिर आपको human values भी developed होते हैं, कई बार तो वो किताब से ही निकाल के देखती है, पपई गल्प लिखावाया, को पढ़ती है, तो जाती है, तो से बार जाएगा, तो से निकाल के लिए जए भी जाएगा, को जाएगा, कोई बार हो जाएगा, होगया है, सो उनका SIT थोट है education है, फस्तिंग है. डुस्रा ये है का उसका जो में पर्सपेक्टीव देखता था, उसका उसका जो में परस्पेक्टिव देखता था, वों, डिस्क्रिमिनेशन को पसंदмотр humid Grand खरों में भी discrimination होता है अलज में भी discrimination होता है, politics में भी discrimination होता है इसलिए उनका जो रुजहान था, वो महिलाओं के साथ जो डिस्क्रिमिनेशन होता है, गर में भी, इसमाज में भी, एजुकेशन में भी, तो उनका ध्यान गया, वो यंग स्टुडेंट, यंग गर्ल स्टुडेंट, जो हॉस्टल्स और पीजी वगरा में, इतना उनके साथ injustice होता है, इतना oppression होता है, इतना उनके उपर दबाव पड़का है, उसकी तरफ उनका ध्यान गया, विकोल, उसका अपना परस्पेक्टिव है के injustice जो है, वो डाइजिस्ट में करता है, वो पिंजरा तोड के रूप में, वो उबरा है, ये तो पिंजरे बनाये हैं तो उनके होस्टल वगेरा तो और ये हो जाने चाहिए, ब्रेक होने चाहिए, लड़कियों, set them free, ये इनसान है, उपने आपको सब डिफेंड भी कर लेंगे, और जब बहुत सारे लोग होंगे कट्थे तो कोई खतरा नहीं, कोई डर नहीं है, ये false narrative है लड़कियों को इस पे उनना बात करती नहीं, मिरसाथ भी कोई बात की है, पिंजरा तोर इस से आगे मुझे लगता नहीं कुछ और चीज है, और पिंजरा तोर बहुत अच्छा है, बहुत अच्छा है, बहुत collective हो है, ये तो लड़कियों की समानता के लिए एक छोटा विचार है, छोटा पिंजरा तोर को यूज करके कहना की अच्छा नहीं, वो ठीक नहीं है, बिल्कुल ठीक नहीं है, ये सिंपल एक्स्परेशन है मैलाओं का, अगेंस्ट इनेक्विलिटी और अगेंस्टी ऑपरेशन, उसको एक्स्परेस कर रहे हैं, जब जादा लोग हो जाते हैं, तो संग इसका ऑफिसर या कोई हाइक कोट के जाज, वो इसको एप्रिशेट करें, आज के डेली राउंड अप में बस इतना ही, न्यूस क्लिक के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, साती देश और दुनिया की अन्य खबरों के लिए हमारे हिंदी और इंग्लिश वेबसा झाल